नाबाले चात्रा से रेप करने वाले आसराम को आज जोदपुर हाई कोट से जमानत मिली है यह जमानत आसराम के द्वारा सुप्रीम कोट में फरजी दस्ताविश पेश करने के मामले में मिली है आसराम दुशकर्म के मामले में सजा आजीवन कारावास की सजा काट रहा है इसलिए वह जमानत के बाद भी जेल से बाहर नहीं आपाएगा जस्टिस कुल्दिप माथू ने इस मामले में सनवाई करते वे जमानत के आदेश दिये अधिवक्ता नील कमल बोरा वो गोकुलेश बोरा ने असराम का पश रखा था बता दे की वर्ष 2017 में सुप्रीम कोट में असराम की और से जोदपूर सेंडरल जेल की डिस्पेंसरी का मेडिकल सर्टिफिकेट पेश किया गया था जिसमें असराम की कई कम्विर भिमालों का जिक्र था इस सर्टिफिकेट की सुप्रीम कोट ने जाज करवाई तो मामला फर्जी निकला सुप्रीम कोट के आदेश पर जोदपूर के रात नारा थाने में असराम के पेरोकार रवी राय पर F.I.R. दर्च हुई और मामले में असराम को भी आरोपी बनाया गया इस मामले में 18 जन्वरी को असराम को CGM मेट्रो कोच में पेश किया गया कोट में असराम को आरोप सुनाये गए इसके बाद असराम के वकील ने हाई कोट में जमानत याचिका लगाई थी उसी याच्चिका पर आज यह सुनवाई हुई थी